हेलो एंड welcome दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल PEHLI BAATEIN पर। अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको मिलता रहे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन। दोस्तों बात करते हैं आज बिग बॉस के शनिवार की वार के बारे में, लेकिन ऐसे नहीं करने वाले हम बात, क्योंकि हम जानना चाहेंगे आखिर बिग बॉस में जो हुआ है वो सही था या गलत, कौन है बिग बॉस में सही या कौन है गलत। हालांकि उससे पहले अर्चना के सारे फैंस को ढेर सारी बधाइयां। आपने जितनी मेहनत करी, चाहे वो इंस्टाग्राम पे हो, चाहे ट्विटर पे हो, चाहे फेसबुक पे हो, जो हैशटैग ब्रिंग बैक अर्चना का आपने नारा लगाया, आखिर वो नारा सुन लिया गया। फाइनली जो बिग बॉस के टी आर पी भरने वाली जान थी, यानी बिग बॉस के एपिसोड की शान थी, वो आ चुकी है बिग बॉस के घर में और आप सच में बहुत ज्यादा खुश होंगे। लेकिन मैं जानना चाहूंगा आखिर जो भी एपिसोड में हुआ वो सही था या गलत। एक सवाल जो आज भी पूरे माहौल में गूंज रहा है सारी ऑडियंस के बीच, आखिर शिव सही था या गलत, उसे गलत प्रोजेक्ट किया जा रहा है या वो सच में था सही, ये बात हम जानेंगे खुद बॉलीवुड की आन बान शान से, बिग बॉस के भाईजान से। तो दोस्तों चलो मिलकर स्वागत करते हैं, हमारे बीच इंटरव्यू देने आ रहे हैं सस्ता Salman Khan.
Hello guys, welcome to the Bigg Boss sixteen. मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त Salman Khan और आप सभी का स्वागत है बिग बॉस के इस आज के शनिवार के वार में। तो नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, सलाम वालेकुम, केम छो मजामा केमो नाचो। और जैसे कि जानवी ने लास्ट टाइम कहा था कि वड़ा का हाँ
सलमान भाई, ये बिग बॉस का शो नहीं है, ये इंटरव्यू होने वाला है आपका, मैं लूंगा।
तो किसका? अच्छा मेरा इंटरव्यू है क्या? अच्छा ले ले भाई ले ले,
Thank you so much Salman भाई आपका टाइम देने के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया।
हमारे व्यूअर्स मतलब बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे थे आपके जो थॉट प्रोसेस को है उसको समझने के लिए, सुनने के लिए।
हम्म बहुत एकदम
तो आप तैयार हैं? तो शुरू करें?
बात शुरू करते हैं।
तो सलमान भाई, आ, मैंने सुना है कि आपने वरुण धवन के मूवी भेड़िया का बड़ा एडवर्टाइज किया, तो वो मूवी देखने जाएंगे आप?
हम्म हम्म अरे मैं अपनी मूवी नहीं देखता, मैं उसकी मूवी क्या देखूंगा? मेरे को फार्म हाउस पे पपीता लगाने का।
मेरे पास टाइम नहीं है इतना।
ठीक है सलमान भाई, वो तो है, आपके पास तो टाइम रहता नहीं, आप शूट पे ही लेट आते हो, है कि नहीं? <laughs> तो सलमान भाई, आ, आप बोल रहे हो आपके पास टाइम नहीं है, तो हमारे व्यूअर्स जानना चाहते हैं कि जब Salman Khan के पास टाइम ही नहीं है तो बिग बॉस के एपिसोड को रिवाइंड करके कैसे देख लेते हैं?
हम्म
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
मेरी औकात पे नहीं जाना, समझा क्या? मेरे पास two hundred ninety nine rupees का वुड का पैक है जो टीवी से पहले दिखता है। अपनी औकात में रहना, समझा क्या?
अरे सलमान भाई सॉरी, आपकी औकात के ऊपर कौन बात कर सकता है, है कि नहीं?
हम्म
है, आप तो कई लोगों को खरीद लेते हो।
हाथ में रहना अपनी।
सॉरी सलमान भाई, आप तो गुस्सा हो गए। <laughs> तो इंटरव्यू शुरू करें?
हम्म
तो इंटरव्यू शुरू करने से पहले सलमान भाई सिर्फ एक चीज पूछना चाहूंगा, आपको ये हमारे ऑडियंस को बताना पड़ेगा कि आज जो भी आप कहने वाले हो सिर्फ सच बोलने वाले हो और सच के सिवा कुछ नहीं बोलने वाले हो।
क्या? मैं बिग बॉस की कसम खाता हूं, मैं बिग बॉस के आग की कसम खाता हूं, मैं कलर्स का खाता हूं।
<laughs> अब ये यकीन हो गया कि आप सच बोलेंगे, कलर्स का ही तो खाते हैं आप। <laughs>
हम्म हाथ में रहना मेरे साथ।
सॉरी सलमान भाई, तो सवाल ऐसा था कि सब लोग आज का एपिसोड देखे, बहुत भारी लगा, सब लोग बहुत खुश हो गए, अर्चना के फैंस तो बहुत ही ज्यादा खुश हो गए, लेकिन कोई खुश होता है तो कोई नाराज भी होता है सलमान भाई, है कि नहीं?
हम्म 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 बराबर।
तो सब लोग जानना चाहते हैं कि जो shiv thakare के मतलब प्रति आपने इतना अच्छा अच्छा शब्द बोला, तो असल में आपको क्या लगता है कि वो shiv thakare सही है या गलत है?
हम्म तेरे को मालूम है, देखो बिग बॉस के घर में हर जाति, हर धर्म, हर संप्रदाय का उतना ही सम्मान किया जाता है, हर पॉलिटिकल पार्टी का भी, जितना इस वक्त मैं आपके साथ कर रहा हूं। बाकी मैं तेरे को दिखाऊं क्या साम दाम दंड भेद?
अरे नहीं सलमान भाई, नहीं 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 सलमान भाई, वो तो आप कंटेस्टेंट पे ही करो, मैं तो कंटेस्टेंट हूं ही नहीं, है ना, मेरी कहाँ मैं बिग बॉस में जाऊं।
हम्म आओ मैं अपने पे, हाथ में रहना मेरे साथ।
अरे सॉरी सलमान भाई, आप तो बुरा मान गए, लेकिन सवाल आज भी भी वही है जो दर्शक जानना चाहते हैं कि शिव जो है वो सही है या गलत।
क्या अभी ना इधर मैं तेरे को एक वीडियो दिखाता है, उसको ध्यान से देखना।
सलमान भाई, ये जो वीडियो आप दिखाओगे ना वो हम एपिसोड में देख चुके हैं और हम डे वन से लेके आज तक ये बिग बॉस को बहुत अच्छे से देख रहे हैं, क्योंकि हम किसी के फैन नहीं है, हम बिग बॉस के फैन हैं, तो हम ऑलरेडी कन्विंस्ड है कि क्या सही है क्या गलत है।
हाँ हम्म हम्म
लेकिन क्या होता है सलमान भाई, कभी कभी हम किसी के लिए काम करते तो थोड़ा उन्नीस बीस हो ही जाता है, कि नहीं?
हम्म
तो इसीलिए मैं ये सवाल पूछ रहा था। लेकिन मैं आपको ना एक कहानी सुनाता हूँ सलमान भाई।
हम्म
बिग बॉस के घर में है ना, कमरे में बैठकर चार पांच लोगों के सामने दो कंटेस्टेंट आपस में प्लानिंग कर रहे थे।
हम्म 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 ए, तू क्या मेरी फिरकी ले रहा है क्या? तू क्या मेरे को इधर पागल बनाने के लिए आया?
अरे
हाथ में रहना है मेरे साथ। तू जानता है ना मैं कौन है, इंडस्ट्री में पता है ना मैं कौन है करके, गायब करवा दूंगा तेरे को मैं, समझा ना? ऐसे आड़े टेढ़े सवाल नहीं पूछना मेरे को।
अरे अरे नहीं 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 सलमान भाई, माफ कर दो माफ कर दो।
तू जानता है ना मैं कौन है?
चलो सीधा सीधा सवाल करते हैं।
हाँ।
आपके हिसाब से ऐसा सोचो कि आप बिग बॉस के सेट पे हो ही नहीं, कलर से आपने रिजाइन कर दिया है, बिग बॉस खत्म हो गया है, उसके बाद आपकी एक मूवी रिलीज हो रही है और अब ये सवाल आ रहा है कि shiv thakare सही है या गलत, क्या ओपिनियन?
तो हाँ, हम्म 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 तेरे को सच जानने का है ना, तेरे को पता है सच क्या है? अरे कलर्स वाले ये रिवाइंड विवाइंड कुछ नहीं होता, कलर्स वाले मेरे को पैसा देते, समझा? अब मेरे को तो अर्चना को लाना पड़ेगा ना, क्योंकि टी आर पी कौन देगा? कब तक शो को दिखा दिखा के टी आर पी देंगे? अरे बाकी वो बसती रहती है वो प्रियंका, वो कब तक मुद्दा देगी यार, उसको कुछ नहीं आता है, वो दिन भर अंकित के पीछे इधर उधर घूमती रहती है। अरे तेरे को पता है ये सब करने के लिए मैंने क्या क्या नहीं किया। मेरे को कलर्स ने कहा इसको इन्फ्लुएंस करो उसको इन्फ्लुएंस करो, मैंने पूरे शो के कंटेस्टेंट को इन्फ्लुएंस किया। तेरे को पता है मैंने अब्दू तक का इन्फ्लुएंस कर दिया, जो कि साजिद उसको इन्फ्लुएंस करता है, मैंने उसको इन्फ्लुएंस कर दिया। ये होता है। और तेरे को मालूम है मेरे को इधर रियल दिखाना पड़ता है, मेरे को सच के आगे स्टैंड लेना पड़ता है, बात करता है।
I feel you bro, I feel you bro, I appreciate.
अबे एम सी स्टैंड की बात नहीं कर रहा मैं, मैं अपने स्टैंड की बात कर रहा है। चल अब मेरा टाइम हो गया जाने का, लेकिन ये सब बाहर नहीं आना मांगता है, समझा क्या? ये तेरे मेरे बीच की बात है। अब मेरे को किधर जाने का है,
Farm house,
क्या लगाने?
पपीता।
हाँ, so don't trouble your mother because your mother is your mother and my mother is my mother. Shabba खैर।
दोस्तों ये थे हमारे साथ सस्ता Salman Khan. ये वीडियो दिखाने के पीछे सिर्फ एक रीजन, क्या सही क्या गलत ये हमेशा हम अपने हिसाब से सोचते रहेंगे, लेकिन एक्चुअली बैक स्टेज पर जब Salman Khan आते हैं, जिनसे आपकी उम्मीदें होती हैं, उनके दिमाग में क्या चलता रहता है पर सामने क्या आता है ये आपके सामने है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगले एपिसोड में हम कुछ और बातें करेंगे, कुछ और दिखाएंगे, लेकिन तब तक के लिए सी ऑफ। अगर पसंद आए वीडियो कमेंट करना ना भूलिएगा, वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।
ये तू गया नहीं क्या अभी तक?
हाँ सॉरी सलमान भाई, जा रहा हूं।